दोस्तों देसी गर्ल हॉलिवुड पे किस तरह से चाही हुई है यह हमें आपको शायद बताने की ज़रत नहीं होगी फिल्मों से ज्यादा प्रियांका हॉलिवॡ में अवर्ड फंक्शन्स और अपने फैशन सेंस को लेकर लाइम लाइट में रहती है हाली में हुए ग्रैमी अवर्ड 2020 में जब प्रियांका चोपड़ा अपने हस्बें निक जोनस के साथ शामिल हुई तो एक बार फिर उन्होंने सारी लाइम लाइट लूट ली और इसकी वज़ा थी प्रियांका की ओफ वाइट ड्रेस जैसे ही प्रियांका अपने हस्बेंट जोनस के साथ कार्पेट पे पहुँची तो सब के नेगाहें प्रियांका पे ठिक गई क्योंकि शो में अगर किसी की सबसे ज्यादा चर्चा हो रही थी तो वो थी प्रियांका चोपड़ा और साथ ही उनका स्टाइलिश गाउन भी जैसा कि आप देख सकते हैं ये गाउन डीफ फ्रंट ओपन है और उनका गाउन गर्दन से लेके नाभी तक खुला हुआ है इस गाउन में प्रियांका बहुत ही ग्लैमरस और ब्यूटिफल लग रही थी तो दीसी गर्ल की स्टाइल को काफी पसंद भी कर रहे थे लेकिन वहीं जहां प्रियांका ने अपने अंदाज से सबका दिल जीता तो वहीं ट्रोल्स भी भला प्रियांका चोपडा को ट्रोल करने से कैसे पीछे रह सकते थे कुछ सोशल मीडिया यूजर्स उनके ड्रेस को लेकर काफी ट्रोल करने लगे और दोस्तों सोशल मीडिया यूजर्स प्रियांका के इस ड्रेस को लेकर अजीब और गरीब कॉमेंट्स करने लगे और दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं प्रियंका चोपडा और निक जोनस आज शायदे किसी नाम के महताज हो, लेकिन ये वही जोड़ी है जो आए दिन किसी वजबसे सोशल मीडिया पे ट工 होती रहती है। ठीक उसी तरह से प्रियंका चोपडा और निक जोनस ने एक ऐसा TikTok वीडियो बनाया है, जो काफी ज्यादा वाइरल हो रहा है उस वीडियो में दोनों एक साथ डांस कर रहे हैं और आप इस वीडियो को देखने के बाद क्या कहना चाहेंगे कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं दोस्तों प्रियंका चोप्रा और निक जोनस ने वीडियो बनाई और उसके बाद वीडियो अपलोड कर दिया टिक टॉक पे ये वीडियो वाइरल भी हो गया उनके फैन्स वीडियो के तारीफ तो करी रहे थे दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद आपके जैन में ये सवाल जरूर उठ रहा होगा कि अखिर प्रियंका चोप्रा इतने फाल्तु के काम क्यों करती है तो हम आपको बताते हैं कि जो नाम बॉलिवोड से धीरी धीरे गायब होता देख रहा है उसको बॉलिवोड में वापस पाने के लिए कोई ना कोई काम करना ही पड़ता है और ठीक उसी प्रकार प्रियंका चोप्रा भी बॉलिवोड न्यूज और सोशल मीडिया पर बने रहने के लिए कोई ना कोई अचा काम करती रहती है जिससे लोग उन्हें ट्रोल करें और जिससे लोग उनकी तरफ आकर्शित रहें ठीक उसी तरह प्रियांका चोपडा ने जब इंस्टाग्राम पे 50 मिलियन फॉलोवर्स कम्पलीट के थे तो उन्होंने एक फोटो अपलोड की थी इस फोटो को देखने के बाद उनके फैंस और ज्यादा भड़क गये थे और इसी को लेकर प्रियांका चोपडा का बवाल होता ही रहता है जो अब सब लोगों को काफी ज्यादा अच्छा भी लगता है और कुछ लोगों को मज़े भी आते हैं खेर दोस्तों आप सबों को क्या लगता है कि प्रियांका चोपडा फॉरण में इंडिया का नाम कम कर रही है कि हमारे इज़त घटा रही है आपका क्या कहना है आप हमें कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरूर बताएं दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आप हमारी वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें